नमस्कार, AIM of learning में आपका स्वागत है। आज हम संस्कृत पीयूषम कक्षा 7 की पुस्तक से चतुर्दश पाठ यानी कि चौदहवें पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है वीरांगना विश्पला, वीर नारी विश्पला। चलिए शुरू करते हैं। वैदिक युगे कश्चित् खेल इति नामना प्रसिद्धः राजा आसीत्। वैदिक काल में यानी प्राचीन काल में कोई खेल नामक, खेल एक राजा का नाम है, इस नाम का एक प्रसिद्ध राजा था। सह क्रीड़ायाम अतीव कुशलः विशेषज्ञ आसीत्। वह खेल में बहुत ही कुशल था। अतएव तस्य नाम खेल इति आसीत्, इसीलिए उसका नाम खेल था। तस्य पत्नी अतीव युद्ध निपुणा वीरांगना आसीत्। उसकी पत्नी युद्ध में निपुण वीर नारी थी। यस्या नाम विश्पला इति आसीत्। उसका नाम विश्पला था। एकस्मिन् युद्धे स युद्धं कुर्वन्ती शत्रुभिः परिवेष्टिता जाता। एक बार युद्ध में सा युद्ध कुर्वन्ती, वह युद्ध करती हुई शत्रु भी परिवेष्टता जाता है, यानी कि शत्रुओं के द्वारा परिवेष्टता माने होता है घेर लिया जाना, शत्रुओं के द्वारा घेर ली गई। तस्या दो अपि पादो छिन्न, उसके दोनों पैरों को छीन, छिन्न मतलब काट दिया गया। सा विकलांगा अभवत, वह विकलांग हो गई। परंतु वीरांगना विश्पला हतोत्साहात न जाता, परंतु वीर नारी विश्पला ने उत्साह को नहीं छोड़ा। तस्या साहसम वीरताम उत्साहम च दृष्ट्वा, उसके साहस, वीरता और उत्साह को देख करके खेल राजस्य मार्गदर्शकः अगस्त्य, खेल राज के मार्गदर्शक अगस्त्य तस्यामेव रात्रो, उसी रात को, अगस्त्य ने उसी रात को देव चिकित्सकों अश्विनी कुमारो आहुतवान, आहुतवान माने बुलाया, अश्विनी कुमार देव चिकित्सक अश्विनी कुमार को बुलाया। तौचा विश्पलाय लौह निर्मितो पादो अकल्पत्याम, अकल्पयात्मान माने जोड़ दिया। उसने विश्पला के लोहे से निर्मित पैरों को जोड़ दिया। सचा वीरांगना, इसके बाद वीर नारी तत् अतीव उत्साहयुक्तः शत्रुभिः निहितम धन जितवती। उसके बाद वीर नारी ने अति उत्साह के साथ युद्ध करते हुए शत्रुओं के धन को जीत लिया। इत्थम पूर्वम विकलांगी अपि विश्पला वीरांगना, इस प्रकार पहले से विकलांग होते हुए भी विश्पला वीर नारी ने, वीर नारी विश्पला ने लोहपाद साहेन शत्रुन जितवा, यानी लोहे के पैरों के साथ शत्रु को जीत लिया। तदीयम धनम आहतिम उसके धन को ले लिया, आहत माने ले लिया। अतः एकोक्तम इसलिए कहा गया है, क्रिया सिद्धिः सत्वे भवति महत्ताम नोपकरणे इति, यानी कि बहुत से साधन ना होते हुए भी सत्वे माने पराक्रम से कार्य सिद्ध होते हैं। बच्चों, यहाँ पर पाठ खत्म हो जाता है, पाठ का हिंदी अनुवाद खत्म हो जाता है। आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you.